राज मॉली साहब वो डारेक्टर है जिन्हों ने एक से बढ़कर एक फिल्म में बनाई है इनकी कोई भी फिल्म आज तक फ्लॉप नहीं रही है जितनी भी फिल्म में बनाई है सब के सब सुपर डूपर हिट रही है अब ट्रिपल आर तो सिदे ऑसकर की रेस में पहुँच च सुनता है अब इनों ने हिंदी सिनेमा के उपर यानि कि बॉल्यूट के उपर ऐसी बात कह दिया है जिसे बहुत ध्यान से सुनना चाहिए बॉल्यूट के लोगों को हाला कि मुझे नहीं लगता कि इन बातों का बहुत ज्यादा फरक पढ़ने वाला है क्योंकि आपका यह कहना है कि मैं कुछ वजह बता रहा हूं इनी वजहों के चलते ही वाल व्ध के फिल्में फ्लॉक हो रही है इनका यह कहना है कि हिंदी फिल्म इंडस्टि में जबसे और सबकुछ बदल गया है एक्टर डिरेक्टर्स यह ज़्यादा पैसे चार्ज करने लगें और इनके अंदर पैसों को लेकर एक भूक जाक चुकी है मुझे नहीं लगता कि फिल्मों को बनाने का कोई सेक्रेट फॉर्मूला होता है दो ही बाते कहना चाऊंगा एक तो ओडियंस के साथ आपका कनेक्शन होना चीए दूसरा आपको बहुत ज़्यादा सहज नहीं होना क्योंकि आप जब बहुत ज़्यादा सहज हो जाते है तो बहुत ज़्यादा असंतुष्ट हो जाते है अगर फिल्म की अनॉस्मेंट के वक्त आपके फिल्म बेहतरीन प्रदर्शन करने का काम करती है तो आप आत्मों संदुष्ट हो जाते हैं फिर आगे की चीजों के पर तहान ही नहीं देते हैं तो देखे राज मॉली का जो कहना है वो तो बिल्कुल सही है लेकिन इस साल बॉल्यूड में फिल्में चली कितनी है भूल भूलोया टू, दकश्मीर फाइल्स और दिरिश्यम टू यही तीन फिल्में चली है बाकी ब्रह्मास्वर गंगु भाई काटिया बाड़े को लेकर अभी भी विबात बना हुआ है कि इसने कमाई कितनी की है तो इनके उपर जाना नहीं चाहूँगा और जुग जुग जीयो तो बिल्कुली बकवास फिल्म थी उसे ना जाने कहां से 100 करूर रुपे की कमाई करके बताया गया उसे इतनी बकवास फिल्म वरुर दवन की कहां से वो 100 करूर पहुँच गई तो इस साल बॉलूट की कोई भी फिल्म चली नहीं है यही फिल्म में चली है और राज मौली ने जो कहा वो अपने एक्सपिरेंस के तौर पर कहा होगा लेकिन हम तो बार-बार यही कहना चाहेंगे कि बॉलूट की असली बर्वादी की बज़े यह लोग खुद हैं जहां पर असलीलता चरस गाचा ट्रक्स माफिया अंडर वर्ल बॉलूट माफिया फिर उसके बाद हिंदूइजम के अगेंश बाते करना हिंदू देवी देता सुषान सिंग्राथ पूत का केस जब तक यह सुलजेगा नहीं तब तक बॉलूट का कुछ भला होने से रहा